इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपके फ़ोन में Instagram Nhi Chal Raha Hai, ऐसी वाइट स्क्रीन आ रही है, तो इसको ठीक कैसे करें, या ये ओपन नहीं हो रहा है तो इसको ठीक कैसे करें, आइए जानते हैं। तो इसको ठीक करने के यहाँ पे दो तीन तरीके हैं। सबसे पहले आप चेक करिए कि आपका नेट चालू है कि नहीं। ये भी चेक करिए कहीं आपका नेट ख़त्म तो नहीं हो गया है। हो, हो सकता है आपकी जो आज की डेटा लिमिट होती है यानी वन जी बी या टू जी बी वो ख़त्म हो गई हो, तो उसको चेक करिए। अगली चीज़ आप चेक करिए, प्ले स्टोर में जाना है आपको, अपने फ़ोन में प्ले स्टोर को ओपन करें। यहाँ आप सर्च करें इंस्टाग्राम। इंस्टाग्राम को सिंपल सर्च करिए और इसको अपडेट करिए। अगर आपके फ़ोन में अपडेट आया है तो, मेरे फ़ोन में अपडेट आया हुआ है, आप देख सकते हैं। अपडेट पे टच करिए और थोड़ा सा वेट करिए और आपके फ़ोन में इंस्टाग्राम अपडेट हो जाएगा और कोई भी इसमें प्रॉब्लम होगी तो वो ऑटोमेटिक ठीक हो जाएगी। अब अगला तरीका देखिए, ये मेन है। आपको फ़ोन की सेटिंग में जाना है। यहाँ पर आपको मिलेगा नीचे की तरफ एक ऑप्शन जिसका नाम होगा ऐप्स। यहाँ पर आपको मिल जाएगा एक ऑप्शन जिसका नाम होगा मैनेज ऐप्स। ये आपके सारे ऐप्स ऑटोमेटिक यहाँ पर शो हो जाएंगे, तो इस पर टच करिए। आपको ये वाला पेज मिलेगा, आपको नीचे आना है, आपको मिलेगा एक ऑप्शन जिसका नाम होगा इंस्टाग्राम। तो ढूंढ लीजिए, मैं सर्च करता हूँ डायरेक्ट ताकि आपका टाइम ख़राब ना हो। तो इसे ओपन करिए, आपको मिलेगा यहाँ पे नीचे की तरफ एक ऑप्शन फोर्स स्टॉप, इस पर टच करें और ओके करें। ध्यान रखिएगा क्लियर डेटा मत करिएगा। कोई कोई अगर आपको बताएगा क्लियर डेटा करने को, तो मैं बता दूं कि क्लियर डेटा करने से आपकी आईडी उसमें से हट जाएगी, आपको दोबारा आईडी लॉगिन करनी पड़ेगी। अगर आपको आईडी पासवर्ड याद है अपना तो आप अपना जो इंस्टाग्राम का क्लियर डेटा कर सकते हैं, मेरे हिसाब से मत करिएगा। आपको मिलेगा यहाँ पे फोर्स स्टॉप, तो इस पर करिएगा। आपको मिलेगा यहाँ पे परमिशन, तो सारी परमिशन अलाउ कर दीजिएगा, कोई परमिशन आपकी बंद नहीं होनी चाहिए। शायद आपको मिल सकता है रेस्ट्रिक्ट डाटा यूजेज, इस पर टच करें और इन दोनों को अलाउ करके ओके करें। अब चेक करिए आपकी दिक्कत ठीक होती है कि नहीं, और वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब।